Tally chapter 264। आज का TDL session chartered accountants, accountants, उनके ऑफिस एड्रेसेस को Balancesheet पर प्रिंट करने के बारे में है। अगर आप चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं या फिर आप अकाउंटेंट हैं तो आप इस TDL का बेनिफिट ले सकते हैं। हमारे बहुत सारे साथियों ने चैनल पर रिक्वेस्ट की थी कि उन्हें अपने सीए का नाम या फिर अकाउंटेंट का नाम Balancesheet पर चाहिए और वो उन्हें प्रिंट भी करना है, तो आपकी ये रिक्वेस्ट पूरी कर दी गई है। आप इस रेडीमेड code के माध्यम से आसानी से ये सारे काम कर पाएंगे। ऐसी सैकड़ों वीडियो हमारे चैनल पर अवेलेबल है जहां पर रेडीमेड code है। आप रेडीमेड code का बेनिफिट ले सकते हैं और साथ ही साथ कोडिंग सिखाई भी जाती है जहां पर आप कोडिंग सीख करके अपनी टैली को कस्टमाइज़ आसानी से कर सकते हैं। आप हमारी हेल्प भी ले सकते हैं। अगर आपको लगता है कि कोई TDL जो हमारे चैनल पर अपलोडेड नहीं है तो बस आपको एक छोटा सा काम करना है, कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, एक TDL की रिक्वेस्ट डालिए, एग्जाम्पल देना मत भूलिएगा। जब आप डिटेल्ड एग्जाम्पल दे देंगे तो मैं आपके लिए TDL तैयार करके यूट्यूब पर आपसे शेयर कर लूँगा। फ्री ऑफ कॉस्ट, आपको कोई चार्जेस पे नहीं करने होते हैं, ये बिल्कुल फ्री चलेगा आपके लिए। तो सीखते रहिए और बेनिफिट लेते रहिए TDL का। अब लेसन पर आते हैं कि हर वीडियो में, जो भी वीडियो आप मेरी देखते हैं उनमें ज़्यादातर में क्या होता है कि उसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस CODE का ब्लॉग CODE link होता है सबसे आखिरी में, आपको क्लिक करना है। आप नोटपैड मतलब हमारे ब्लॉग पर जाएंगे, सेलेक्ट कीजिए CODE को और उसे कॉपी करके पेस्ट कर दीजिएगा नोटपैड पर, आपका ये काम आसान हो जाएगा। कभी-कभी हम कुछ CODE की लाइनों को वहाँ पर गायब कर देते हैं जिसकी वजह से आपकी स्क्रीन पर एरर आती है। तो उसका सबसे आसान तरीका है उसे ठीक करने का, समझने का कि वीडियो को पूरा देखिए। ऐसा ना हो कि सिर्फ CODE के लिए आप यहाँ आए और वो CODE आपका काम ही ना करे। तो वीडियो देख लेंगे तो आपका वो CODE 100% एक्टिव हो जाएगा। जैसे आज के सेशन में ये CODE सीधे-सीधे आपके ब्लॉग CODE से लिंक पर क्लिक करने से मिल जाएगा। कॉपी कीजिए, पेस्ट कीजिए और यूज़ कीजिए। मैं एक बार आपको बता देता हूँ कि आखिर ये CODE काम कैसे करता है। बहुत सिंपल तरीका है। जब आपकी कंपनी में आपने Balancesheet तैयार की है तो Balancesheet को प्रिंट भी करते हैं। मैं तो टेस्टिंग के लिए कंपनी बनाता हूं तो बहुत सारा मटेरियल Balancesheet में नहीं होता है, बहुत सारे पेजेस का टेस्टिंग के लिए रखते हैं। ऑल्ट पी करते हैं, इसको प्रिंट करेंगे। जैसे ही आप इसे प्रिंट करेंगे नीचे आप देखेंगे कि यहाँ पर चार्टर्ड अकाउंटेंट का नाम सिंपली मैंने मेंशन कर दिया, just like an example C A M Pandey, address one, address one, ये दो लाइन है जहां पर आप एड्रेस का इस्तेमाल करेंगे। तो बैलेंस शीट पर नीचे आपको मिल जाएगा। अब आप क्या लिखना चाहते हैं, अकाउंटेंट लिखना चाहते हैं या फिर चार्टर्ड अकाउंटेंट लिखना चाहते हैं, शॉर्ट फॉर्म लिखना चाहते हैं, फुल एड्रेस देना चाहते हैं, वो सारी चीज़ें आप दे सकते हैं। बस करना क्या है कि जो CODE मैंने आपको दिया है उस CODE पर यहाँ एड्रेस वन है, इस एड्रेस वन को आपने क्या करना है, यहाँ पर ब्रांच ऑफिस कर सकते हैं या फिर कंपनी ऑफिस कर सकते हैं। ब्रांच ऑफिस का एड्रेस मेंशन कर देते हैं, D eight, okay, first floor, I I P L building, Delhi, for example 94, that would be better. Now so this one is the last, ये तो नीचे की तरफ रहेगा, इससे ऊपर की लाइन पर जाएंगे तो जो एड्रेस वन है आप उसे चाहें तो कॉर्पोरेट ऑफिस, रजिस्टर्ड ऑफिस बना सकते हैं और एड्रेस मेंशन कर सकते हैं, जैसे A one two three Yamuna Vihar Delhi fifty three, that's right, यहाँ रहा। और ऊपर जाएंगे तो आपने जो सी ए एम पांडे मैंने लिखा है वहाँ पर जो लिखना चाहें वो लिख सकते हैं। Well I am not C A, so I will not write my name. So मैंने यहाँ पर लिखा श्री कृष्णा एसोसिएट्स, ठीक है, और आप चाहें तो ऐड कर सकते हैं जो भी सी ए नेम है, C A mister Rajiv for example, और सेव कर दीजिए और जाइए अपनी TDL पे, ये बदलाव आपको अभी नज़र आ जाएंगे। करना क्या है आपको, बस इसे प्रिंट करना है। प्रिंट करेंगे तो आपको ये डिटेल मिल जाएगी। वेल मैंने अभी रिफ़्रेश नहीं किया है, रिफ़्रेश कर देता हूँ, बैलेंस शीट पर जाता हूँ, ऑल पी करता हूँ, एंटर करता हूँ और अब नीचे आप देखेंगे वो सारी डिटेल आ चुकी है जो अभी अभी हमने मॉडिफाई की है। बिल्कुल सही। और इस तरीके से हमने उसे अलाइन किया हुआ है प्रॉपर ताकि ये फिट हो जाए अपने बॉक्स के अंदर। Prepared by Shri Krishna associate C A mister Rajiv, capital में आर नहीं रखना था मुझे, but that's okay, no issue. Now registered office A one two three Yamuna Vihar Delhi fifty three and branch office that is F eight first floor I I P L building Delhi ninety four, whatever it is. Now तो इस तरीके से आप इसे प्रिंट कर पाएंगे। बहुत छोटा सा आसान सा CODE है, जा कर के आप वीडियो डिस्क्रिप्शन से ले सकते हैं।
वाकई में अगर ये कोड आपके काम आ रहा है तो आपको चैनल को लाइक कर देना चाहिए, मतलब चैनल को सब्सक्राइब कर देना चाहिए, वीडियो को लाइक कर देना चाहिए और कमेंट करके बताना चाहिए कि क्या आपको किसी TDL की आवश्यकता है और नहीं तो ये वीडियो कैसी लगी वो बताना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो जो भी आपके रिक्वेस्ट TDL की आ रही है हम उसे बहुत तेज़ी से पूरा कर रहे हैं। तो आज का लेसन Tally TDL 264 सक्सेसफुली यहीं पर कंप्लीट हुआ। बढ़ते हैं Tally Chapter 265 की ओर।